नमस्कार दोस्तों, पैसे ट्रांसफ़र करने के बहुत सारे तरीके होते हैं, जैसे ऑनलाइन ट्रांसफ़र, यूपीआई ट्रांसफ़र, और इन्हीं सब तरीकों में से एक तरीका होता है पैसे को cheque से ट्रांसफ़र करना, इसमें कि आप ज़्यादा अमाउंट भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों को ये पता नहीं होता है कि cheque को सही तरीके से फिल कैसे करते हैं, जिससे कि cheque को फिल करते समय अगर थोड़ी सी गलती रह जाती है तो cheque बैंक में रिजेक्ट हो जाता है और फिर इसमें cheque को करेक्शन करने में, दोबारा सबमिशन में बहुत सारा टाइम बर्बाद होता है। आज इस वीडियो में मैं आपको पूरा प्रोसेस एक्सप्लेन करके बताऊंगा कि cheque को सही तरीके से कैसे फिल करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को।
ये है हमारे पास स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का cheque. cheque भरने से पहले आपको कई सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जिसमें सबसे पहले आता है डेट का ऑप्शन। डेट का ऑप्शन आप जो भी डेट इसमें फिल करेंगे ये cheque उसके तीन महीने तक ही वैलिड रहेगी। तीन महीने बाद ये cheque इनवैलिड हो जाएगी, इसमें फिर कोई भी पैसा निकाल नहीं पाएगा। तो आपको ये ध्यान रखना है कि आप जो भी इसमें डेट डालें उसके तीन महीने के अंदर ये cheque यूज हो जानी चाहिए। दूसरा ऑप्शन आता है पे का ऑप्शन। पे में आप जैसे अगर खुद को पैसा निकालना चाहते हैं तो यहाँ पे सेल्फ लिखेंगे, अथवा cheque से आप किसी कंपनी को या किसी दूसरे व्यक्ति को आप पैसा देना चाहते हैं तो उसका पूरा नाम यहाँ पे लिखेंगे। और ये ध्यान रखेंगे कि पे और उसके नाम के बीच में बहुत ज़्यादा गैप नहीं हो। तीसरा ऑप्शन आता है रुपीज का। यहाँ पे आप जो भी अमाउंट पे करना चाहते हैं उसको शब्दों में लिखेंगे, चाहे आप इंग्लिश में लिखें अथवा हिंदी में लिखें। चौथा ऑप्शन आता है रुपीज फिल करने का। यहाँ पे आप जो भी अमाउंट देना चाहते हैं उसको आप अंकों में लिखेंगे और यह ध्यान रखें कि आपके जो अंकों को लिखने के बाद उसके साइड में एक स्लैश मार के लाइन खींच देनी है। तो आज 14 जनवरी 2023 है, मैंने यहाँ पे डेट डाल दिया है। यहाँ पे मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपीज इस कंपनी को पे करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे हमने उसका नाम डाल दिया, उसके आगे हमने पूरा एक डैश लाइन खींच दिया है, फिर उन फिर उन फिफ्टी थाउजेंड को हमने शब्दों में लिख दिया है। उसके आगे यहाँ पे ओनली लिखना नहीं भूलना है, ओनली जरूर आपको लिखना है। उसके बाद इसको शब्दों में लिख दिया है। फिर आता है नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पे साइन करने का। बहुत सारे लोग ये गलतियां करते हैं कि यहाँ पे साइन जो है वो इसके नीचे कर देते हैं, जिससे कि आपका cheque रिजेक्ट हो जाता है। तो आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, आपको साइन हमेशा इसके ऊपर करना है। इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। अब आपका cheque पूरी तरीके से रेडी है, आप ये cheque किसी को दे सकते हैं, वो बैंक जाके इसको कैश करा सकता है। अगर आप चाहते हैं कि आपने जिसको भी cheque दिया है वो कैश में बैंक से पैसे ना ले पाए, उसके खाते में पैसे जाए, तो आपको यहाँ पे दो लाइन खींच देनी है और उसके अंदर अकाउंट पे ही लिख देना है। तो वो कैश नहीं ले पाएगा, उसको अपने बैंक अकाउंट का नंबर डाल के ही पैसा ट्रांसफर करवाना होगा। बैंक से जो आपको cheque book मिलती है उसके साथ में एक रिकॉर्ड स्लिप भी मिलती है, जिससे आप दिए हुए cheque का रिकॉर्ड रख सकते हैं। जैसे यहाँ पे फर्स्ट कॉलम में cheque नंबर है, तो यहाँ पे आप cheque नंबर डालेंगे। ये जो फर्स्ट सेक्शन है cheque number seven five five nine seven seven, यहाँ पे cheque नंबर लिखेंगे। उसके बाद यहाँ पे डेट लिखेंगे, आपने cheque कौन सी डेट को इशू किया है वो डेट लिखेंगे।
इन फेवर ऑफ किसको cheque दिया है उसका नाम लिखेंगे। अगर cheque से खुद ही पैसा निकाला है तो यहाँ पे सेल्फ लिखेंगे, नहीं तो आप उस पार्टी का, उस कैंडिडेट का नाम लिखेंगे जिसको आपने cheque दिया है। कितना अमाउंट का cheque दिया है वो यहाँ पे लिख सकते हैं, जिससे कि आपको फ्यूचर में अगर कभी काम आए तो आपके पास वो रिकॉर्ड अवेलेबल रहे कि आपने कौन सा cheque नंबर किसको इशू किया हुआ है। cheque रिकॉर्ड रखने का एक बेनिफिट और भी है कि अगर आपने cheque इशू किया है और इमीडिएटली अगर आप चाहते हैं कि बैंक में जाके वो cheque कैश ना हो तो ये cheque नंबर का रेफरेंस लेके आप बैंक से कांटेक्ट कर सकते हैं और cheque को स्टॉप पेमेंट करवा सकते हैं। तो उसके बाद वो cheque इनवैलिड हो जाएगा और कोई भी ट्रांजैक्शन इस cheque से नहीं होगा। अब हम बात करते हैं cancel cheque की। cancel cheque की डिमांड आपसे कई जगह हो सकती है कि cancel cheque क्या होता है, इसको कैसे बनाते हैं और इसका पर्पज क्या है। तो cancel cheque बनाने के लिए आपको डायगोनली लाइन खींच देना है और उसके अंदर आपको कैंसिल लिख देना है और उसके बाद आपको यहाँ पे साइन कर देना होता है। cancel cheque लेने का पर्पज होता है आपका अकाउंट वेरिफिकेशन करना, जिसमें आपका अकाउंट नंबर होता है, आपका नाम होता है, बैंक का आईएफएससी कोड होता है, आपका एमआईसीआर कोड होता है बैंक का। तो ये सारा डिटेल एक ही स्लिप पे मिल जाता है, जिससे आपका अकाउंट नंबर पूरा वेरीफाई किया जा सके। दूसरा पर्पज ये होता है कि आपका सिग्नेचर को वेरीफाई करना। तो आपने जो यहाँ पे साइन किया हुआ है इसको वेरीफाई किया जाता है cancel cheque लेके। तो यही दो पर्पज होते हैं cancel cheque लेने के, या तो आपका बैंक का डिटेल वेरीफाई किया जाता है अथवा आपका सिग्नेचर वेरिफिकेशन किया जाता है cancel cheque से। तो cancel cheque बनाना काफ़ी इजी होता है। यहाँ पे आपको केवल क्रॉस लाइन करके कैंसिल लिख देना होता है और अपना साइन कर देना होता है। फिर जहाँ पे आपको cancel cheque का डिमांड किया जाता है वहाँ पे आप इस cheque को दे सकते हैं।
अभी तक जो मैंने आपको प्रोसेस एक्सप्लेन किया उसके थ्रू आप cheque को सही तरीके से फिल करके दूसरे को दे सकते हैं। अगर आपको कोई cheque देता है तो आपको क्या करना होगा, आपको सबसे पहले ये देख लेना है कि वो cheque अकाउंट पे ही है अथवा बेरर cheque है। उसको आप कैसे पहचानेंगे, अगर आपके cheque के ऊपर लेफ्ट टॉप पे अगर दो पैरेलल लाइन खींची हुई है तो वो cheque आपका अकाउंट पे ही cheque है, तो वो सिर्फ आपके अकाउंट में ही पैसा ट्रांसफर हो सकता है। अगर आपका cheque बेरर cheque है, कोई भी दो पैरेलल लाइन और अकाउंट पे ही नहीं लिखा हुआ है, तो ऐसे cheque को आप बैंक ले जाके कैश करा सकते हैं। इनकेस अगर आपका cheque अकाउंट पे ही है तो आपको बैंक जाके एक स्लिप को फिल करना होता है। ये वही स्लिप होती है जिससे आप कैश जमा करते हैं, केवल अंतर इतना होता है कि उसमें आपको कैश की जगह cheque के ऊपर टिक मारना होता है और वो स्लिप cheque के साथ अटैच करके बैंक में जमा कर देनी होती है। पैसे आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिए जाएंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन का बटन दबाएं, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।